नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel the GS platform पर। मैं रमन सिंह हाजिर हूँ आज एक नई स्लाइड के साथ, जिसमें आज का जो हमारा टॉपिक है वह है जीआई टैग, और साथ साथ में इसमें हमने सब टॉपिक के तौर पर शामिल किया है गोरखपुर के टेरिकोटा को मिला जीआई टैग और मणिपुर के ब्लैक राइस को मिला जीआई टैग। ये दोनों ही सुर्खियों में छाए हुए हैं, लिहाजा एग्जाम में यहाँ से प्रश्न आने की संभावना अधिक है, लिहाजा इनको भी स्लाइड में शामिल किया गया है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप हमारे Telegram Channel, जिसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, उस पर जाएँ और सब्सक्राइब करें, क्योंकि वहाँ पर डेली क्विज जाती है। उस क्विज़ में आप प्रतिभाग करें और अपनी तैयारी को सही दिशा में लेकर के जाएँ। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि क्या है जीआई टैग। जीआई टैग का पूरा नाम ज्योग्राफिकल इंडिकेशन है। जीआई टैग का पूरा नाम ज्योग्राफिकल इंडिकेशन है, जिसका हिंदी मतलब क्या होता है? भौगोलिक संकेतक। यानी कि किसी स्थान विशेष पर कोई ऐसी वस्तु, कोई ऐसी चीज़ जो बहुत ज़्यादा फेमस हो उस एरिया में और केवल वहीं पर हो, और वह वो गुण सिर्फ उस स्थान विशेष की चीज़ में ही हो, बल्कि उससे मिलती जुलती चीज़ें जो आसपास कहीं भी हैं उनमें कहीं पर भी वो गुण नहीं पाया जाता है। ठीक है, तो उन्हें क्या जाता है? जीआई टैग, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन। तो इसका फुल फॉर्म भी तैयार कर लो, एग्जाम में आने की संभावना है। जीआई टैग का इस्तेमाल ऐसे उत्पादों के लिए किया जाता है जिनका एक विशिष्ट भौगोलिक क्षेत्र, इनकी स्थानीय क्षेत्र होता है। जीआई टैग का इस्तेमाल ऐसे उत्पादों के लिए किया जाता है जिनका एक विशिष्ट भौगोलिक क्षेत्र, स्थानीय क्षेत्र होता है। इन उत्पादों में स्थानीय विशेषता पाई जाती है जो इससे मिलते जुलते अन्य स्थानों के उत्पादों में नहीं पाई जाती है। देखो, पहले मैंने डिस्कस किया, फिर बता रहा हूँ कि जो स्थानीय विशेषता इसमें है वो ऐसी है कि जो इन्हीं में है केवल, और इससे जो मिलते जुलते हैं, जो इससे मिलते जुलते हैं उत्पाद, उनमें वो विशेषता वो नहीं पाई जाती है। जैसे कि उड़ीसा का सफ़ेद रसगुल्ला और बंगाल का गुलाब जामुन, दोनों में ही ये डिफरेंस है। और जो बंगाल का गुलाब जामुन है वो विशेषता उसमें है और वो भारत में कहीं नहीं है। लेकिन गुलाब जामुन तो और भी जगह पे हैं, लेकिन वो क्या है, वो भौगोलिक संकेतक के तौर पे बंगाल के रसगुल्ले को भी जो गुलाब जामुन है उसे जीआई टैग दिया गया था। तो यहाँ समझना है आपको कि सीधी सी बात यह है कि स्थान विशेष पर जो उत्पाद हैं, जो वस्तुएं हैं, उनमें कुछ विशेष ऐसे गुण होते हैं जिसकी वजह से उन्हें जीआई टैग दिया जाता है और उनकी इस विशेषता की वजह से ही उनमें खासियत ये होती है। ये उत्पाद उस स्थान विशेष का प्रतिनिधित्व करते हैं। चलिए ये देख लेते हैं कि ये उत्पाद उस स्थान विशेष का प्रतिनिधित्व करते हैं। मतलब ये है कि इस उत्पाद, इस वस्तु के नाम से ही उस स्थान विशेष को हम जान जाते हैं। जैसे कि आगरा का पेठा, मथुरा के पेड़े, ठीक है, नाम लेते ही हम जान जाते हैं कि हाँ ये बहुत ज़्यादा फेमस हैं। ठीक है, इसके बाद अन्य तत्वों में देखते हैं तो जो जीआई टैग को औद्योगिक संपत्ति के संरक्षण के लिए पेरिस कन्वेंशन के तहत बौद्धिक संपदा अधिकारों के घटक के रूप में शामिल किया जाता है। ठीक, इसका क्या है, ये बौद्धिक संपदा अधिकार के तौर पर इसे शामिल किया जा रहा है, कहाँ, पेरिस कन्वेंशन में। तो ये थोड़ा अगर इंपॉर्टेंट मैंने शामिल कर लिया, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, एग्जाम में नहीं आएगा आपके।
अब देखते हैं कि चर्चा में क्या क्या है, क्यों है। तो चर्चा में हाफला में हमें पता है कि गोरखपुर का टेरिकोटा और मणिपुर का black rice, ये दो चर्चा में रहे हैं, जिसमें से हम पहला देते हैं गोरखपुर के टेरिकोटा को मिला जीआई टैग। सबसे पहले हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं गोरखपुर के टेरिकोटा को। ठीक, जीआई यानी कि ज्योग्राफिकल इंडिकेशन। टेराकोटा एक प्रकार का सेरेमिक पॉटरी होती है। इसमें एक विशेष प्रकार की क्ले का प्रयोग किया जाता है। विशेष प्रकार की क्ले से मतलब है यहाँ पर मिट्टी का ऐसा रूप लिया जाएगा जो अन्यत्र नहीं होगा। यहाँ पर दोमट मिट्टी का इस्तेमाल किया जाएगा। इसमें दोमट मिट्टी का प्रयोग किया जाता है। तो कौन सी मिट्टी का प्रयोग किया जाता है? तो गोरखपुर का जो टेरिकोटा है तो उस टेराकोटा में जो है दोमट मिट्टी का प्रयोग किया जाता है। हाथ से बनी वस्तुओं को फिर 1000 से 2000 फारेनहाइट पर गर्म किया जाता है ताकि हार्ड कर सकें, उसे मजबूत, उसे स्ट्रॉन्ग बना सकें। यानी कि पहले करते क्या है कि दोमट मिट्टी से किसी विशेष वस्तु को बनाते हैं, खिलौने हैं, मूर्तियां हैं, उन्हें बनाया जाता है। उसके पश्चात उन्हें जो है आग में जो टेम्परेचर है वो कितना, 1000 डिग्री फारेनहाइट से 2000 डिग्री फारेनहाइट जैसे उच्च तापमान पर उन्हें गर्म करते हैं। उसके पश्चात वो क्या होती हैं, हार्ड हो जाती हैं। हालांकि आपने अपने एरिया के पॉटर्स को खिलौने, दीपक और घड़े ये सब बनाते हुए देखा होगा और उनका रंग भी काफ़ी हद तक प्राकृतिक होता है, लेकिन जो गोरखपुर में काम किया जा रहा है वह बिल्कुल इनसे भिन्न है। इनकी जो विशेषता गोरखपुर के टेराकोटा वर्क में है वह आसपास के या अन्य किसी स्थान पर नहीं है। यही वजह है कि उसे जीआई टैग प्रदान किया गया है। टेराकोटा एक इटालियन शब्द है। टेराकोटा एक इटालियन शब्द है जिसका मतलब होता है बेक्ड अर्थ, यानी कि मिट्टी को गर्म करना। यहाँ बेक्ड अर्थ का मतलब ज़मीन गर्म नहीं की जा रही है, ज़मीन से जो मिट्टी ली जा रही है जिससे वो चीज़ें बनाई गई हैं उसे गर्म किया जा रहा है। तो ठीक है, कैसा है ये इटालियन टर्म है और इसका मतलब क्या होता है, बेक्ड अर्थ यानी कि मिट्टी को गर्म करना। कितना टेम्परेचर है, 1000 टू 2000 डिग्री फ़ारेनहाइट। गोरखपुर के टेराकोटा के लिए लक्ष्मी टेराकोटा मूर्ति कला केंद्र द्वारा आवेदन किया गया था। ये यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, यहाँ एग्जाम में पूछ सकते हैं कि आखिरकार गोरखपुर के टेराकोटा को जीआई टैग दिया जाए, यह आवेदन किसने किया था? तो यह आवेदन किया था लक्ष्मी टेराकोटा मूर्ति कला केंद्र। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है एग्जाम के लिहाज से, कृपया इसको नोट करें और तैयार भी कर लें। गोरखपुरा, गोरखपुर टेराकोटा में नग्न हाथों से वस्तुओं को बनाया जाता है। नग्न हाथों से मतलब यहाँ पर यह है कि यहाँ पर किसी भी प्रकार के सांचे आदि का जो डाई वगैरह होता है उसका प्रयोग नहीं किया जाता है। जो पॉटर्स होते हैं, जो कुम्हार होते हैं, वो अपने हाथों से ही उस विशेष वस्तुओं को सेप देते हैं, उसे बना देते हैं। तो किसी सांचे का प्रयोग नहीं किया जाता, ये यहाँ की विशेष विशेषता है। तो नग्न हाथों का ही प्रयोग किया जाता है, ठीक है, बेयर हैंड्स इस्तेमाल किए जाते हैं यहाँ पर। तो ये यहाँ पर ध्यान देने के लिए। इसका चुनाव वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के ज़रिए होता है। अभी हाल फिलहाल पता है कि माननीय योगी जी का बहुत बड़ा मिशन रहा है कि हर एक ज़िले की कोई एक खास उत्पाद को वो पहचान देना चाहते थे, तो उसके तहत ही गोरखपुर में वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के तहत ही क्या किया गया है, इसको जो टेराकोटा है उसे जीआई टैग दिया गया है। जीआई टैग मिलने से कला का संरक्षण होता है। जाहिर सी बात है किसी स्थान विशेष की जो कोई कला है, कोई वस्तु है जो उस एरिया में फेमस है, अगर उसको धीरे धीरे हम लोग छोड़ देंगे तो वो विलुप्त जाएगी। लेकिन जीआई टैग मिलने से होता क्या है कि उसका होता है संरक्षण, क्योंकि जैसे ही जीआई टैग मिला वैसे ही उसकी कीमत हो जाती है स्थिर और लोग बाग उसमें क्या उन्हें मिलता है रोजगार, और इसके पश्चात जब वह लगातार उस काम में लगे रहते हैं तो वह उत्पाद बन के सामने आते हैं और कला का क्या होता है संरक्षण। तो ये एक इसका बहुत बड़ा बेनिफिट है कि टेराकोटा जो है अब यहाँ से संरक्षित रहेगी। ऐसी विधा जो धीमे धीमे खत्म होने की कगार पर थी, अब वह बची रहेगी। इस काम में लगे लोगों को उनकी वस्तुओं का अच्छा दाम मिलेगा, क्योंकि अब कीमत तय रहेगी इन पर। जैसे ही किसी उत्पाद को जीआई टैग मिलता है, क्योंकि ये स्थानीय होते हैं, एक विशेष भौगोलिक क्षेत्र के होते हैं, हर जगह होते नहीं हैं, लिहाजा इनकी जो पहले कीमत होती है वह स्थिर नहीं होती है, तय नहीं होती है। लेकिन जैसे ही इन्हें जीआई टैग दिया जाता है, वैसे ही इनकी जो कीमत है वह कैसी तय हो जाती हैं, स्थिर हो जाती हैं, और जिससे जो है बनाने वालों को, इसमें जो लगे लोग हैं उन्हें फ़ायदा होने लगता है। पॉटर्स का आर्थिक विकास होगा। सीधी सी बात है, जब कीमतें तय हो जाएंगी तो उनका आर्थिक विकास होना तय है। स्वरोजगार के अवसर प्राप्त होंगे, लोग बाग इसकी तरफ उन्मुख होंगे, इसमें लोग अपना स्वरोजगार देख लेंगे। तो यहाँ से क्या है, स्वरोजगार के अवसर भी प्राप्त होंगे। कुछ प्रमुख टेराकोटा उत्पाद जो देखो गोरखपुर में क्या क्या बनाते हैं, वो भाई मिट्टी का घोड़ा बनाते हैं, हाथी बनाते हैं, पंचमुखी गणेश ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एकमुखी गणेश ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हाथी टेबल बनाते हैं, ऊँट आदि बनाते हैं। और यहाँ पर जो कलर है, टेराकोटा में जो कलर होते हैं वो हमेशा प्राकृतिक रंगों का ही इस्तेमाल किया जाता है। यही वजह है ये काफ़ी सुनहरे जैसे रंग के होते हैं और उन्हीं से बनाए जाते हैं। तो होता क्या है, मेन चीज़ ये है कि टेराकोटा से बनी हुई मिट्टी की चीज़ों में, इनके टेराकोटा उत्पादों में जो रंग होता है वह कैसा होता है, प्राकृतिक कलर का उस, इस्तेमाल किया जाता है। सिंधु घाटी सभ्यता से भी टेराकोटा की बनी मूर्तियाँ और मोहरें आदि हमें प्राप्त हुई हैं। देखो भाई, ये इसका इतिहास कोई छोटा मोटा नहीं है या नया नहीं है। टेराकोटा का इतिहास भारत में हजारों साल पुराना है। सिंधु घाटी सभ्यता से भी टेराकोटा की बनी मूर्तियाँ, मोहरें आदि मिली हैं। इस प्रकार भारत में इसका इतिहास हजारों साल पुराना है। चलिए कमेंट बॉक्स में आप हमें इंडस वैली सिविलाइजेशन का जो समय काल है वह हमें बताइए। ये फिगर मैंने देखा है, ये देखो रखे हैं हाथी वगैरह, तो ये वहीं गोरखपुर के बने हुए हैं। मणिपुर के ब्लैक राइस को मिला जीआई टैग। अब देखिए गोरखपुर का टेराकोटा को देखने के बाद अब हम मणिपुर का ब्लैक राइस देखते हैं। ब्लैक राइस बड़ा अचंभा लगा होगा कि काला चावल, चावल तो ऐसा देखा नहीं है, पर मणिपुर में ब्लैक राइस भी है जिसको जीआई टैग मिला है। हमने कहा ना कि स्थानिक होते हैं, ये स्थान विशेष पर ही देखने को मिलते हैं, हर जगह देखने को नहीं मिलते हैं। मणिपुर के चाक हाउ अर्थात काले चावल को जीआई टैग मिला। ये इंपॉर्टेंट है भाई, मैचिंग में या इसके अन्य नाम से भी जो पूछा जाएगा वहाँ से आएगा कि मणिपुर के काले चावल को एक अन्य नाम से भी जाना जाता है। उसका नाम क्या है? उसका नाम है चाक हाउ। यह सुगंधित चिपचिपा चावल है। इस चावल की एक सबसे बड़ी विशेषता क्या है कि यह चिपचिपा है और सुगंधित है। इसमें विशेष प्रकार की सुगंध आती है। इसका प्रयोग पारंपरिक चिकित्सा में भी किया जाता है, यानी कि वहाँ पर जो उसकी एंसेंट जो चिकित्सा के मेथड हैं उनमें इसका प्रयोग खूब लोग करते हैं वहाँ पर। कहाँ? मणिपुर में। रेशेदार फाइबर की मात्रा अधिक होती है, अन्य चावलों की अपेक्षा इसमें जो रेशेदार फाइबर होते हैं वह ज़्यादा होते हैं। तो एक पॉइंट यहाँ से ये इंपॉर्टेंट है। साथ में मैंने इसके लिए पिक्स भी शामिल की है, आप देख सकते हैं कैसे ये काले चावल हैं। अब लाभ क्या होता है जब किसी स्थान विशेष के उत्पाद को जब हम जीआई टैग दे देते हैं तो उससे क्या लाभ होता है? उन उत्पादों को विशेष भौगोलिक पहचान प्राप्त हो जाती है। जैसे ही भौगोलिक पहचान प्राप्त होती है वैसे ही वह आसपास के एरिया में ख्याति प्राप्त करते हैं, लोग उसे देखने उसे लालायत होते हैं, उसे पाने की कोशिश करते हैं और स्थिर कीमतों की वजह से उन्हें लेकर के आते हैं, क्योंकि जैसे ही जीआई टैग मिलता है वैसे ही वो फेमस होने लगते हैं, तो पहचान मिलती है उस एरिया को। जैसे कि आप मथुरा की बात करें तो आप पेड़े से पहचान लेते हैं, आगरा की बात करें तो पेठा से पहचान लेते हैं। तो ये खासियत होती है, ठीक है, जीआई टैग देने की। सबसे पहले भारत में जो है 2004 में दार्जिलिंग चाय को जीआई टैग प्राप्त हुआ था। तो ये याद रखना कि पूछ सकते हैं कि प्रथम भारतीय उत्पाद कौन सा है जिसे जीआई टैग दिया गया था, तो वो है आपकी दार्जिलिंग की चाय। ठीक, जीआई टैग का जो पंजीकरण है वो 10 वर्ष के लिए मान्य होता है। 10 वर्ष के पश्चात फिर से आवेदन करें और वो फिर से आगे को रिन्यू कर देते हैं, उसे बढ़ा देते हैं। तो समय अगर पूछा जाए तो कितना है, 10 वर्ष। अब हमने यहाँ पे स्लाइड में शामिल किया है कि भाई चूंकि यूपी का मामला देख लेते हैं, मैं तो उत्तर प्रदेश से बिलोंग करता हूँ, तो देखते हैं कि उत्तर प्रदेश के प्रमुख जीआई टैग कौन कौन से हैं। तो हमारे यूपी में जो है कन्नौज का इत्र पूरे भारत में फेमस है। कन्नौज का इत्र यहाँ पर जो है प्राकृतिक तरीके से फूलों से इत्र को बनाया जाता है, जो बिल्कुल प्राकृतिक होता है और महंगा बहुत होता है, क्योंकि इसे निकालने का जो तरीका है वह बिल्कुल प्राकृतिक है और भारत की प्राचीन संस्कृति से इसे लिया गया है। ऐसा इत्र अन्यत्र कहीं भी नहीं मिलता है। आगरा का पेठा, इसका भी बहुत नाम है। आगरा में वो अच्छे आगरा ये मिसप्रिंट हो गया, एक डंडा और था यहाँ पे। मथुरा के पेड़े, फिरोजाबाद के कांच के उत्पाद, मुरादाबाद धातु उत्पाद, आम मलिहाबादी दशहरी, ये इंपॉर्टेंट है। तो देखो यहाँ पे एग्जाम में जो पूछ सकते हैं, हमें पता है कि पेठा से सब रूबरू हैं, पेड़े से सब रूबरू हैं, कन्नौज के इत्र से भी हैं, फिरोजाबाद के कांच के उत्पादों से भी हैं, ये एग्जाम में तो आया भी है, तो ये इंपॉर्टेंट है। और अब बहुत इंपॉर्टेंट जो है वो है आपका आम मलिहाबाद दशहरी। यूपी का जो दशहरी आम है मलिहाबादी, ये बहुत ज़्यादा जो है फेमस है और इसको भी जीआई टैग दिया गया है। तो ये ध्यान रखना, एग्जाम में पूछेंगे तो ये पूछ सकते हैं। तो होता कुछ नहीं है, कुछ दो चार अलग अलग स्थानों के नाम दे देंगे और उनके जीआई उत्पाद दे देंगे, फिर वो आपसे कहेंगे मैचिंग करिए तो मैचिंग में आएगा, या कोई एक देंगे तो डायरेक्ट टिक लगवाने के लिए दे सकते हैं। तो आप इस तरह की तैयारी करें कि कैसा भी प्रश्न आए आप उसे कर सकें, ठीक है। सबसे अधिक आयु आरबीसी, अब देखो यहाँ पे जो है एक देते हैं, कल मैंने क्वेश्चन पूछा था आपसे कि किस जीव की आरबीसी की सबसे अधिक लाइफ स्पान होती है, सबसे अधिक आयु होती है। इंसानों में तो होती है 120 दिन, तो इसका जवाब है जनाब वो है कुत्ते की 124 दिन, ठीक। अब आज का प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता में प्राप्त टेराकोटा की वस्तुओं का उत्खनन कहाँ पर हुआ था। तो पहला प्रश्न मैंने बीच में पूछा है स्लाइड में, जिसमें मैंने कहा है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन का आप समय बताइए, किस समय काल में थी। और एक प्रश्न और मैं दे रहा हूँ जिसमें बताया कि टेराकोटा की जो वस्तुएं हैं ये इंडस वैली सिविलाइजेशन में, इनका उत्खनन कहाँ पर हुआ है, कहाँ कहाँ मिली हैं, जैसे कि मोहनजोदड़ो है, हड़प्पा है, या कौन से स्थान पर मिली हैं, उसका सही एग्जैक्ट आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।